वो करके फिर आपकी जो मूल बात है उस पर आता हूँ। और टेनी को नहीं लिया प्रचार में, ये बहुत अच्छा किया। ये चुनाव ब्राह्मणों का नहीं है और ब्राह्मणों को प्रचार में रखना, उससे कोई बहुत फायदा मिलेगा बीजेपी को, और नहीं रखने से कोई बहुत बड़ा नुकसान होगा, ये बिल्कुल नहीं है। उत्तर प्रदेश के का जो जो कास्ट कॉम्पोजिशन है उसमें 11% के करीब ब्राह्मण है और करीबन 8% के करीब वोट देते ही हैं वो बीजेपी को। और उनकी दिक्कत यह है कि वो बीजेपी को वोट नहीं देंगे तो किसको वोट देंगे। मसलन ये कि मुसलमान अगर एसपी को वोट नहीं देंगे तो किसको वोट देंगे। अब आप कहेंगे कि किसी मुस्लिम प्रचारक को तो समाजवादी पार्टी ने रखा नहीं है कि वो कोई प्रचार कर रहा हो, उसके बावजूद मुस्लिम क्यों देंगे। तो अब ये मुद्दा नहीं है कि प्रचार ठाकुर कर रहा है, ब्राह्मण कर रहा है कि मुस्लिम कर रहा है। मतलब आ, मुसलमान अगर उत्तर प्रदेश का आ, वोट देना चाहता है समाजवादी पार्टी को, तो वो ये नहीं देख रहा है कि कोई मुस्लिम प्रचारक है कि नहीं है। इमरान मसूद को आ, अभी शामिल हुए कांग्रेस छोड़ के समाजवादी पार्टी में और उनका टिकट नहीं दिया, काट दिया उनका टिकट। क्यों काट दिया? क्योंकि उनकी जो इमेज है, मैं तो गया हूँ उस इलाके में, मैं घूमा हूँ, मैंने देखा है कि काफ़ी जिस तरह के भाषण देते हैं वो काफ़ी उसके प्रति काफ़ी नाराज़गी वहाँ रहती है। तो एक तो ये ब्राह्मण वाला मामला अपने को थोड़ा सा डिबेट से बाहर कर देना चाहिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और ठीक किया इन्होंने कि जिन लोगों को रखना चाहिए। अभी जो मुद्दा है वहाँ 32 से 35% जो नॉन यादव वोट्स हैं ओबीसी, जो कि पूरा का पूरा टिल्ट करने वाले हैं इस चुनाव को, वो मुद्दा है। अभी मुद्दा ब्राह्मण और ठाकुर नहीं है। ठाकुर तो कहाँ जाएंगे, वो हैं बीजेपी के योगी जी के साथ। और ब्राह्मण अगर 1-2% कम भी होते हैं तो वो कहाँ जाएंगे? वो कांग्रेस के पास जाएंगे, वो समाजवादी पार्टी के पास नहीं जाएंगे। तो भारतीय जनता पार्टी को कोई दिक्कत नहीं है, अगर वो उससे नाराज वोट प्रियंका गांधी के पास जाता है तो कोई परेशानी नहीं है उसको। आ, भारतीय जनता पार्टी को, क्योंकि वो लोग जो स्ट्रेटेजी बना रहे हैं वो शायद कई चीजों को ध्यान में रखकर बना रहे हैं। और अब आते हैं मुद्दे पर जो आपने कहा और इन्होंने, हमारे जो साथी राहुल लाल हैं, उन्होंने कहा कि इस चुनाव में, और आपने अगर गौर से akhilesh yadav की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखी हो, मैं तो रोज सुन रहा हूं लगातार, वो सारे मुद्दे वो उठा रहे हैं बातचीत में जो आम जनता से जुड़े हुए हैं या किसानों से जुड़े हुए हैं। वो हिंदुत्व का मुद्दा भी नहीं उठा रहे हैं। आप देखिए, गौर कीजिए कि वो हिंदुत्व पर भी प्रहार नहीं कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के। akhilesh yadav की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में भी एक स्टडी होना चाहिए, एक डिबेट होना चाहिए कि akhilesh yadav हिंदुत्व पर भी हमला नहीं कर रहे हैं, akhilesh yadav हाथरस और उन्नाव भी नहीं कर रहे हैं। सवाल पूछा जा सकता है कि भाई आप ये क्या दलितों के साथ नहीं है? तो, तो सवाल पूछा जा सकता है कि क्या आप सपोर्ट करते हैं ये जो हिंदुत्व है बीजेपी का या योगी का, वो, वो टच ही नहीं कर रहे हैं स्ट्रेटेजिकल, कि वो पढ़ना नहीं चाहते हैं इस मामले में, और वो एक जिन्ना वाले मामले में बोल के फंस गए तो अब उसको वो रिपीट नहीं करना चाहते। इसलिए चूंकि समय कम है Rajiv Ji, इसलिए मैं संक्षेप में अपनी बात खत्म करता हूं कि ये जो चुनाव है ये पूरा का पूरा बैकवर्ड क्लासेस के मुद्दे पर चला गया है। बैकवर्ड की जो नॉन यादव हैं खास करके, उनको कैसे बीजेपी का कमिटेड वोट तो उसके साथ है, उसमें बहुत कम डेंट लगने वाला है। वो लगेगा डेंट कोरोना के कारण लगेगा, महंगाई के कारण लगेगा और चीजों के कारण लगेगा, पर, अ, टेनी के कारण या विकास दुबे के कारण कम लगेगा, क्योंकि वो ठीक है, विकास दुबे को डिफेंड कैसे करेगी बीजेपी कि विकास दुबे बहुत महान नायक थे, ऐसा तो कहेगी नहीं, और टेनी भी कोई महान नायक है ये भी नहीं कहेगी। और टेनी को नहीं निकाल के जितनी जोखिम वो ले सकते हैं इस चुनाव में ले रहे हैं, उसका नुकसान खामियाजा भुगत रहे हैं। इससे ज्यादा उनको बीजेपी ब्राह्मण अपीजमेंट की जरूरत नहीं जितना उन्होंने कर दिया है, और ठाकुर अपीजमेंट की भी जरूरत नहीं है क्योंकि योगी जी साथ में हैं। वैश्य भी जो वहां के 4% है, 3.5% है, जो कि जिसका कि 62%, 65% बीजेपी को ही मिलता है, बीजेपी के कैलकुलेशंस Rajiv Ji बिल्कुल अलग हैं इस समय, क्योंकि उनको ये लगता है कि 2013 के बाद का जिनका कि जिक्र इन्होंने किया राहुल लाल ने, वो 14, 17 और 19 में जो फायदा लेना था ले लिया हिंदुत्व का, पोलराइजेशन का। पोलराइजेशन हिंदू मुस्लिम हुआ था, जाट मुस्लिम हुआ था पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, पर उन्होंने कैराना कैराना और मुजफ्फरनगर को इश्यूज को उन्होंने अखिल भारतीयता प्रदान कर दी थी कि हिंदुओं पर अत्याचार हो रहा है, पलायन हो रहा है, और उसका फायदा पूरे उत्तर प्रदेश में लिया था और पूरे देश में लिया था। जो कहते हैं ना लोग कि ये फायदा सिर्फ उत्तर प्रदेश में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश की निन्यानवे सीटों पर मिला था 2013 के पोलराइजेशन का, मैं ऐसा नहीं मानता। मैं कहता हूं कि उसका फायदा पूरे प्रदेश को, उत्तर प्रदेश के चुनाव पर और पूरे देश में मिला था, वो इस बार गायब है। और बीजेपी के सारे कैलकुलेशंस योगी को लेकर यहीं पर खराब हुए हैं कि हिंदुत्व का जो कार्ड था वो बैकफायर कर गया। तो बहुत सारे मुद्दे हैं इस चुनाव के, और मैं इसीलिए मैं अपनी बात को एक बार दोहरा के ख़त्म करता हूँ। मैं अभी कोई घोषणा करने के स्थिति में नहीं हूँ कि भारतीय जनता पार्टी कमज़ोर है या समाजवादी पार्टी जीत रही है। मुकाबला बहुत बराबरी का है और अगर क्लीन स्वीप कर जाए समाजवादी पार्टी कि 2017 में जो बीजेपी थी वो 2022 में समाजवादी पार्टी हो जाए तो तो बहुत, बहुत बड़ा चमत्कार हो जाएगा। मैं उसकी बात नहीं करता। मैं जो अलग किस्म के चुनाव हैं बराबरी के, उसमें ये मानता हूं कि अभी हमको देखना पड़ेगा कि क्या होता है, क्योंकि दाव पर प्रधानमंत्री हैं उधर, उनकी सीट है, और इधर अखिलेश की केवल मुख्यमंत्री पद की आकांक्षा है। तो सब मुकाबला असमानता का है, समानता का नहीं है।
महत्वपूर्ण बात आप।